इसके लिए हमें चाहिए एक कप मुर्मुरा यानि पॉफ्ट राइस, आधा कप रोस्टेट स्प्लिट चीप पीस, मतलब फिले चने की दाल, एक कप आमंड्स यानि बादाम, एक कप वालनेट्स, आमानी अखरोट, एक कप तिस्ता और आधा कप काजू लीजिए. पहले हम बादाम को अच्छा से भून लेंगे, पान से दस में तक हलका ब्राउन कर लेंगे, हर आइटम को हमें ऐसे भून लेना चाहिए, अच्छा से भूनेंगे, तक तक भी ब्राउन बाउन हो गए, अफरोट को डालेंगे, उसे भी ब्राउन कर लेंगे, अफरोट यानि वालनेक्स, उसे भी अच्छा से भून कर लेंगे, फिर हम काजू डालेंगे, राजु को भी हम अनका सा भून कर लेंगे, इसे हमें पांट से दस में अच्छे से थुनना चाहिए इस तुबार हम और मुर्मुरा दानेंगे यानी पॉफ्टराइज फिर हम फुले चने की दार देने रोस्टर चिक्पीस को भी थुन लेंगे इसी तरीके से हमारे सारे इंगेंस कुछे हैं आप हम इसे एक ग्राइंडर में जानेंगे सब्सक्राइब हंच कि आप देख सकते हैं हमारे सारे ऐ nucपी जुके न आ चुके है तो आप उनल रॉनकर में को म outreach दॉन, मिकश्ण में डालें गी तक केद लिए और सबी डाल का आगा हम चार में डालेंगे अबुर्णर विछक्राइबны 9 can आटा में शारे इंगिड़न्स को मिणिसी जार में डाल देना है और इस ईसता सब ग्राइंद कर लेना है क्या इसे इसे कहलने अल रन रेकर काझ में तोरकर प्रीज में रखेंगे और ये 1-2 एक प्लास्टूड़ में हम एक चमस्ट बाउडर और थोड़ा सचीवी मिलाकर बच्छाओं को हम रोज राव दात रापन खरा राविया, सुबाव दे सकते हैं मिलें ऊजने हमें एक प्लास्टूड़ में ये 1-2 शामड़ सब्सक्राइ। पॉडर को आप दूद में दे सकते हैं या ऐसे ही चमत से मूह में डाव दे सकते हैं हमारा भैफुक्ति करेडी है फिरे इसे हम पच्छों को दूए एक दफार पंसे कर दफार दीजिए इसमें बहुत ताखत होती है बच्छे मज़से को हैं कि अधार भैफुक्ति करें करें हैं करें हमारा भैफुक्ति करें हैं